दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं Urmilesh. अपने देश के पाँच राज्यों में चुनाव हो रहा है, लेकिन उत्तर प्रदेश, पंजाब और उत्तराखंड में, खासतौर पे इन राज्यों में अब आवाजें धीरे-धीरे उठने लगी हैं कि किस तरह से दलों के बीच में एक गैर बराबरी का माहौल बनता जा रहा है चुनाव प्रचार की पद्धति को लेकर। अब निर्वाचन आयोग ने तो अपने समझ से ये कोशिश की थी कि कोरोना का ये जो दौर है, जिसको तीसरी लहर कहा जा रहा है, इसमें लोगों के बीच में संक्रमण न हो, ज्यादा ज्यादा फैलाव न हो उसका, तो उस बचाव के लिए तरह-तरह की पद्धतियों का प्रस्ताव किया गया। कहा गया कि नुक्कड़ सभाएँ नहीं करनी है, कहा गया कि रैलियाँ नहीं करनी है, तमाम तरह की चीजों पर प्रतिबंध लगा दिया गया और उसके बदले डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के इस्तेमाल की आज़ादी दी गई। ये कहा गया कि वर्चुअल रैलीज हों, तो वर्चुअल रैलीज कुछ पार्टी करने लगी हैं, लेकिन अब इससे इस इसकी वजह से कि जो जिस तरह से डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के इस्तेमाल का जो मसला आया है, इसको लेकर राजनीतिक दलों में एक, एक अजीब तरह की दहशत सी है। दहशत मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो देश का सत्ताधारी दल है और जिसके पास अकूत संपदा है, अकूत संपदा मैं इसलिए कह रहा हूं कि उसके एसेट्स जो हैं और उसका पार्टी फंड जो है वो बेशुमार है, उसके आंकड़े बहुत सारे अखबारों में छपते रहे हैं, उसको मैं यहां पर रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं समझता। लेकिन दोनों यानी जो दूसरी पार्टियाँ हैं और जो भारतीय जनता पार्टी है उसके बीच में एसेट्स और, और, और फंड का जो, जो रेशियो है वो जमीन आसमान का अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है, ह्यूज गैप है। तो यूँ कहा जाए अगर आसान भाषा में कि अपने देश की अलग-अलग पार्टियों के बीच में जो एक चुनावी प्रतिद्वंदिता है, खासकर उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य में जिसके चुनाव को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, तो यहाँ की पार्टियाँ परेशान हैं कि वो कैसे डिजिटल, अ, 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 प्लेटफॉर्म्स के जरिए जो चुनाव प्रचार किया जा रहा है उसमें कैसे वो कंपीट करें भारतीय जनता पार्टी से। तो उनका ये कहना है कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे, अ, ये इसको कहा जाएगा। तो अब एक सवाल उठता है कि अगर चुनाव जो है भारत में स्वतंत्र ढंग से, निष्पक्ष ढंग से, पारदर्शी ढंग से होना चाहिए, जो संवैधानिक प्रावधान है, तो उस प्रावधान के साथ यह भी जुड़ा है कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड भी बनना चाहिए। ये इसके बगैर चुनाव को आप निष्पक्ष नहीं बना सकते।
ये एक बड़ा महत्वपूर्ण पहलू है। तो आज उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वयं Akhilesh yadav ने यह कहा कि यह बात समझ में नहीं आती है कि जिस तरह कुछ राजनीतिक दल भव्य तैयारी के साथ, बड़ी तैयारी के साथ पहले से ही मैदान में आ गए हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जरिए एल एलईडी जो बड़े-बड़े स्क्रीन और बड़े-बड़े वाहन जो तैयार ऑलरेडी दिखाई दे रहे हैं, तो क्या इनको पहले से जानकारी थी? क्या क्या है ये, कहां से इनको इतनी जानकारी थी कि पहले से सारी कुछ इन्होंने तैयारी कर ली और दूसरे जो राजनीतिक दल हैं वो अब धीरे-धीरे तैयार होने की कोशिश कर रहे हैं। तो उन्होंने एक बड़ा सवाल उठाया। उन्होंने यह तक कह दिया कि जिन अधिकारियों के जरिए अगर ये बात लीक की गई हो किसी पार्टी विशेष को या कहीं किसी जगह प्रशासनिक हलकों में, तो उन पर कार्रवाई हो और उनको हटा करके चुनाव हो, वरना चुनाव निष्पक्ष नहीं हो पाएगा। मैं समझता हूं कि किसी भी राजनीतिक दल के महत्वपूर्ण नेता की तरफ से की गई ये पहली इतनी कड़ी और इतनी, इतनी महत्वपूर्ण टिप्पणी है और मैं समझता हूं कि इस टिप्पणी को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। उत्तर प्रदेश में बताया जाता है कि भारतीय जनता पार्टी ने 403 सीटों के लिए बाकायदे एलईडी स्क्रीन से लैस जो बड़े-बड़े वाहन हैं और उनमें सारी जो डिजिटल सुविधाएं हैं उसमें, उसमें लगी हुई हैं, उनको बाकायदे रवाना कर दिया। और यही नहीं, बताया जाता है कि कई हजार, एक आंकड़ा है, अखबारी आंकड़ा है, मैं इसकी प्रामाणिकता के बारे में कुछ नहीं कह सकता, ये क्योंकि ये मेरा आंकड़ा नहीं है, मैंने इसको, इसकी, इसकी, इसकी छानबीन नहीं की है, लेकिन बड़े अखबारों और बड़ी वेबसाइटों पर यह आंकड़ा है कि 27,700 पावर सेंटर उसने बनाए हैं और इन पावर सेंटर्स पर आ, काफी बड़े पैमाने पर 10,000 सोशल मीडिया फंक्शनरी, यानी 10,000 सोशल मीडिया को हैंडल करने वाले उसके कार्यकर्ता तैनात रहेंगे। अब सवाल इस बात का है कि ये जो इलेक्शन कमीशन ने एक व्यवस्था दी है कि 28 लाख के बदले 40 लाख रुपया उम्मीदवार खर्च किए जा कर सकेंगे, लेकिन अब जब डिजिटल ढंग से सारा ये चुनाव लड़ा जा रहा है तो राजनीतिक दल जो हैं, यानी बीजेपी के अलावा जो अन्य राजनीतिक दल हैं, खास तौर पे उत्तर प्रदेश के कॉन्टेक्स्ट में कहें तो समाजवादी पार्टी, उसका कहना है कि ये नाकाफी है। उनका कहना है कि हम पैसे की दरकार नहीं कर रहे हैं, हम तो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन स्वयं राजनीतिक दलों को पैसा दे कि वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पर चुनाव लड़ने के लिए जो जरूरी खर्च है उसका भुगतान कर सकें या वो बियर कर सकें। अब इसके अलावा एक पहलू और है अब जबकि आप जानते हैं, हम सब जानते हैं कि चुनाव की तारीख जो है बहुत नज़दीक आ रही है, ऐसे में अब धीरे धीरे नुक्कड़ सभाएं भी शुरू हो गई हैं। नुक्कड़ सभा तो उसको नहीं कहेंगे, नुक हर गली गली जाकर, घर घर जाकर के चुनाव प्रचार करना शुरू कर दिया है नेताओं ने। आज पहली दफा मैंने देखा कि राष्ट्रीय स्तर के एक बड़े नेता जो भारत के गृह मंत्री भी हैं, अमित शाह जी, वो कैराना जाकर के और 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 दरवाजे दरवाजे लोगों को पर्चा दे रहे हैं, जैसा उन्होंने बंगाल में भी किया और भी कई जगहों पर किया है उन, उन, उन्होंने। तो मैंने देखा कि और टेलीविजन पर ये चल रहा है, तो उस पर काफी भीड़, बड़े पैमाने पर भीड़ इकट्ठा है और इतनी बड़ी भीड़ है कि जो आमतौर पे चुनाव आयोग की अपेक्षा ये नहीं होगी कि इतनी बड़ी भीड़ जो है प्रचार के दौरान हो। आप इसको नुक्कड़ सभा कह रहे हैं कि नुक्कड़ सभा प्रतिबंधित है, लेकिन ये तो नुक्कड़ सभा जैसी हो जाती है ना। अगर गांव-गांव में, घर-घर में लोग जा रहे हैं और बड़े पैमाने पर जा रहे हैं, तो सिक्योरिटी से लेकर के और जो कार्यकर्ता पार्टी के हैं, जो घर के लोग हैं, मार्केट के लोग हैं, सब इकट्ठा हो जा रहे हैं। और स्वयं मैंने देखा कि आ, बड़े मंत्री से लेकर के और छोटे मंत्री तक बहुत सारे लोग जो कार्यकर्ता हैं, अनेक लोग ऐसे थे जो आ, बगैर मास्क के थे और जो सिक्योरिटी वाले हैं बल्कि वो बेचारे मास्क लगाए हुए थे। कुछ गांव घर के लोग भी मास्क लगाए हुए थे जो कस्बे के लोग हैं, लेकिन कई लोगों को बिना मास्क के मैंने देखा। तो अब सवाल उठता है कि चुनाव आयोग ने अगर कोरोना के मद्देनजर चुनाव की रणनीति में, चुनाव प्रचार के तौर तरीकों में ये तब्दीली किया है, तो क्या वो पुख्ता है? क्या उसका कोई मतलब है, या केवल यूं ही कर दिया है और उसका कोई परीक्षण नहीं हो रहा है, कोई निरीक्षण नहीं हो रहा है, कोई निगरानी नहीं हो रही है, कोई उसकी समीक्षा नहीं हो रही है? क्योंकि अब चुनाव प्रचार तो आपने कहा कि भीड़ नहीं होनी चाहिए, लेकिन अभी कुछ दिनों पहले ही देखा, चुनाव घोषणा के बाद की बात है कि माघ मेला के दौरान चाहे वो इलाहाबाद हो चाहे हरिद्वार हो, दोनों जगह चुनाव हैं, दोनों जगह चुनाव हैं, उत्तराखंड में भी है और उत्तर प्रदेश में भी है, लेकिन दोनों जगह लाखों की भीड़ हुई और लाखों की भीड़ में लाख से अधिक लोग थे जो बिना मास्क के थे। तो आप किसका बचाव कर रहे हैं? तो ये कई बार एक सवाल उठता है कि क्या इलेक्शन कमीशन ने जो प्रावधान किए हैं इस चुनाव में कि रैली नहीं होगी, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, क्या ये केवल एक दिखावे का है? और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के जरिए क्या भारत की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जो मौजूदा सत्ताधारी दल है, क्या वो इसका बेनिफिट नहीं ले, ले रही है? क्या इस सिचुएशन का फायदा नहीं उठा रही है? और एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट करने में इलेक्शन कमीशन बिल्कुल असफल हुआ है, विफल हुआ है, एक बड़ा सवाल उठता है। और यह सवाल यहीं से नहीं, कई राज्यों से उठ रहा है, उत्तर प्रदेश से ही केवल नहीं। और दूसरी बात कि यह भी एक देखने की बात है कि क्या इलेक्शन कमीशन इस तरह का प्रावधान नहीं कर सकता था कि हर जिले में दो या तीन, या हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में, जिले की बात छोड़िए, हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में दो या तीन सभाएं केवल हों, या हो सकता है कि जो उसका मुख्यालय है वहां पर बड़ी सभाएं हों और सभा के लिए हर राजनीतिक दल को अलग-अलग दिन मुहैया करा दिया जाए। इलेक्शन कमीशन की तरफ से स्वयं उन सभाओं का आयोजन किया जाए और नेता अपनी अपनी ओर से जाकर के वहां बात करें और जो लोग इस सभा में जाएं लिमिटेड संख्या हो उनकी, और आम लोगों को बाकायदे मास्क के साथ और सैनिटाइजर वहां पर गेट पर रखा हो चारों ओर बैठकों के, अरे जो जो रैली का स्थान है, और तब एंट्री दी जाए। तो क्या ये प्रावधान नहीं किया जा सकता था? जब इतनी भीड़ चुनाव प्रचार के लिए गली गली या घर घर घूमने के लिए जब जब अलाउड है और वहां पर काफी भीड़ हो रही है, तो ये भीड़ और एक रैली की भीड़ दोनों में तो बहुत बड़ा फर्क है। रैली में कम से कम नेता अपनी बात बोल सकता है, लेकिन चुनाव प्रचार जो गली गली जाकर या घर घर जाकर केवल वो पर्चा बांट सकता है, अधिक से अधिक कुछ वाक्य बोल सकता है। तो मुझे लगता है कि डायलॉग नहीं होना जनता के साथ और दूसरी तरफ भीड़ भी बटोरना, इन दोनों का जो एक द्वंद्व है, मैं समझता हूं उसको हल करना चाहिए था इलेक्शन कमीशन को, जो उसने नहीं किया है। इसके अलावा एक बड़ा प्रश्न और उठ रहा है कि पंजाब में मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के भतीजे के यहां छापा पड़ गया, ईडी ने छापा मारा और कहा गया कि ये बालू माफिया है या वगैरह वगैरह आरोप लगा राजनीतिक दलों द्वारा, ईडी ने नहीं ऐसा कहा। और वहां पर पैसे लेकिन दर्शाए गए कि इतना पैसा मिला, ये किया गया, वो किया गया। अब चरणजीत सिंह चन्नी और पूरी कांग्रेस पार्टी का कहना है कि ऐन इलेक्शन के बीच में इस तरह की छापेमारी करना, वह भी एक राजनीतिक दल के प्रवक्ता की तरफ से पहले आरोप लगता है उनके रिश्तेदारों पर और फिर छापा पड़ जाता है। तो ये जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है ये भी बताता है कि कहीं ना कहीं चुनाव आयोग इस तरह के मसलों पर बिल्कुल खामोश है। अगर उनका भतीजा वाकई खनन माफिया है या उसके पास अवैध पैसा है, अगर कोई गड़बड़ी उसने की है, तो पांच साल का वक्त था, कोई भी एजेंसी छापे मार सकती थी, कानूनी कार्रवाई कर सकती थी। लेकिन जब चुनाव डिक्लेयर हो चुका है, ऐन चुनाव के दौरान ईडी का उतरना मैदान में, और ईडी आमतौर पे मनी लॉन्ड्रिंग की केसेस जो है उनको डील करती है, ये एक क्राइम का मसला है। अगर बालू माफिया है, अगर बालू खनन का मामला है, अवैध रकम का अगर मामला है तो जाहिर है इनकम टैक्स का है। तो ऐसे में एक बड़ा सवाल उठता है कि क्यों इलेक्शन कमीशन ऐसे इश्यूज पर भी बिल्कुल खामोश है।
तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि पाँच राज्यों के इस चुनाव में चुनाव आयोग पर सवालों की बौछार हो रही है और इलेक्शन कमीशन इस मुद्दे पर अपनी सफाई उस तरह नहीं पेश कर पा रहा है। अभी हाल ही में हमने देखा कि एक भारतीय जनता पार्टी के कई कार्यकर्ता उम्मीदवारों को देखा कि भारी भीड़ वो सड़क पर लेकर चल रहे हैं। अब किस लिए चल रहे हैं? लेकिन उनके ऊपर न तो कोई केस हो हो रही है, न तो उनसे कोई स्पष्टीकरण पूछा जा रहा है, लेकिन एफआईआर हो गया विपक्ष के नेताओं पर, विपक्ष की पार्टी पर। तो ये कुल मिलाकर उभरती हुई आवाजें हैं जो चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर, पारदर्शिता पर, उसके कामकाज की और स्वतंत्रता पर मुझे लगता है कि सवाल उठाती हैं। इलेक्शन कमीशन जैसी महत्वपूर्ण संवैधानिक संस्था को इस पर गौर करना चाहिए। दोस्तों, दूसरी जो हमारी खबर है इस सप्ताह की, वो एक बड़ी दिलचस्प खबर है और वो ये है कि जिन इलाकों में पश्चिम उत्तर प्रदेश के किसान आंदोलन का प्रभाव है, वहाँ पर सत्ताधारी दल के उम्मीदवारों को कई जगह खदेड़ा जा रहा है, खासकर गांवों से। कई ऐसे दृष्टांत सामने आए हैं और उत्तर प्रदेश के अखबारों में बीच के पृष्ठों पर कहीं-कहीं ये छपे हुए हैं, कुछ वेबसाइटों पर और कुछ टेलीविजन चैनलों पर भी दर्शाए गए हैं। तो इनके बाकायदे फुटेज भी हैं। उसमें हम एक केवल कहानी, एक एक केवल उदाहरण देकर अपनी बात खत्म करूँगा, फिर अगली खबर पर जाऊँगा। एक निर्वाचन क्षेत्र है पश्चिम उत्तर प्रदेश में, खतौली। यहाँ के विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के विक्रम सिंह सैनी साहब। इनको पिछले दिनों ग्रामीणों ने, मुजफ्फरनगर इलाके के इन ग्रामीणों ने खदेड़ लिया और उनको गाँव से, गाँव में आकर चुनाव प्रचार करने से मना कर दिया। उनका कहा, उनका कहना था कि आपकी सरकार ने और आपकी पार्टी ने जिस तरह के, जिस तरह किसानों का दमन किया है, कितने किसान मर गए अपने आंदोलन के दौरान, उन पर कोई भी फैसला अभी तक सरकार का नहीं आया। ऐसे में आपको हम चुनाव में क्यों अलाउ करें, क्यों आपको हम वोट दें, तो कृपया आप हमारे गाँव में आइए नहीं, क्योंकि इससे लोग भड़केंगे आपकी, आपकी गतिविधियों के कारण, अतीत की गतिविधियों के कारण। अब दिलचस्प बात यह है कि ये विक्रम सिंह सैनी साहब स्वयं ही बड़े भड़काऊ भाषण देने के लिए विख्यात रहे हैं और अब उनको जनता कह रही है कि आप न आइए। तो एक ये भी सिलसिला चल रहा है पश्चिम उत्तर प्रदेश में। और दोस्तों, हमारी अगली खबर है कांग्रेस पार्टी से संबंधित। कांग्रेस की जो राष्ट्रीय महासचिव हैं और उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी, उन्होंने एक ब्रीफिंग में ये कहा पत्रकारों के सवाल के जवाब में कि उत्तर प्रदेश में वो पार्टी की फेस हैं। अब पार्टी की फेस कहने का मतलब ये होता है कि मुख्यमंत्री पद की उम्मीदवार हैं। लेकिन जब बाद में पत्रकारों ने उन इस बाबत उनसे पूछा तो वो मुकर गई। संभवतः उनको लगा होगा कि ये तो क्या हमने कह दिया।
क्योंकि पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष वहां पर हैं, विधायक दल की नेता हैं और प्रियंका गांधी भी हैं। हो सकता है कि प्रियंका गांधी ही पार्टी की फेस हों, ये भी हो सकता है, लेकिन डिक्लेयर अभी तक नहीं किया गया था। तो उन्होंने बचाव किया और कहा कि नहीं, यहाँ अभी कोई डिक्लेयर नहीं है, और हम तीनों का नाम भी उन्होंने लिया कि ये तीन प्रमुख नेता हैं और हम लोगों के पोस्टर पर हर जगह फेस दिखाई देते हैं। मेरा ये सेंस था कहने का, हम हम पार्टी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार नहीं हैं, इस तरह की बात उन्होंने कही। तो कई बार ऐसा लगता है कि प्रियंका गांधी बहुत एक्टिव हैं, निश्चित रूप से पार्टी को एक मार्गदर्शन दे रही हैं, एक ऐसी पार्टी को जो वर्षों वर्ष से उत्तर प्रदेश में काफ़ी सुस्त पड़ी है या उसके सामाजिक आधार में एक ठहराव है। लेकिन कई बार ऐसा लगता है कि जब वो पत्रकारों के सवालों के जवाब दे रही होती हैं तो कई बार हड़बड़ी में वो कुछ ऐसी बातें बोल जाती हैं जो शायद पहले से सोचा हुआ नहीं होता है। तो एक ये पहलू सम, सा, सामने आया। और दूसरा एक दिलचस्प पहलू जो एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि जो चुनावी रणनीतिकार माने जाते हैं या चुनाव संपन्न कराने में, चुनाव जीतने हारने की विद्या में जिनको भारत में बड़ा ही एक चर्चित व्यक्ति माना जाता है, जो जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चुनाव का भी एक तरह से रणनीति रणनीतिकारों में वो शामिल थे, वो हैं प्रशांत किशोर। तो उनके उनका कहना था प्रियंका जी का कि प्रशांत किशोर से पिछले साल उनकी वाकई बातचीत हुई थी, उनकी का मतलब उनकी पार्टी की जो टॉप लीडरशिप है, उसमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी, ये तीन लोग कि कांग्रेस में वो शामिल हो जाएं, इस पर बात हुई थी, कई चक्र बात हुई थी और काफी समय ये बातचीत चलती रही। लेकिन फिर दोनों ओर से बातचीत नहीं बनी और फिर मामला खत्म हो गया। और आपको याद होगा उसके बाद प्रशांत किशोर ने काफी चिढ़कर एक बयान भी दिया था कि जो पार्टी पिछले 10 साल से 90 चुनाव हार चुकी है, 90% चुनाव हार चुकी है, क्या मतलब है कि उस पार्टी का नेतृत्व एक ही व्यक्ति के पास रहे? तो क्या ये दैवी शक्ति प्राप्त है उस व्यक्ति को कि वही केवल नेतृत्व करता रहे पार्टी का? ऐसा लगता है कि वो कांग्रेस को जैसे कि नेतृत्व में आने के लिए बिल्कुल व्याकुल थे और कांग्रेस पार्टी ने कहीं ना कहीं लगाम लगा दी या कहीं उस प्रक्रिया को थाम लिया। तो ये काफी वो दुखी इस बात से थे और इसके बाद उन्होंने ताबड़तोड़ कांग्रेस से कई नेताओं को तृणमूल कांग्रेस में मिलाया। आपको याद होगा कि तृणमूल कांग्रेस में गोवा से लेकर के और नॉर्थ ईस्ट के कई नेता शामिल हुए उसी खीज में। तो इससे यह लगता है कि कहीं ना कहीं प्रशांत किशोर की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं इस प्रकार की हैं कि वो चुनावी रणनीतिकार से सीधे राजनेता बन जाएं और कोई पार्टी उनको बड़ी मिल जाए जिसका नेतृत्व वो करें।
अब मजे की बात यह है कि उनका जो राजनीतिक और सामाजिक आर्थिक जो रुझान है वो एक राइट विंग पॉलिटिशियन की तरह है या राइट विंग सोशल सोशियोलॉजिस्ट की तरह है। अगर आप सोशियोलॉजिस्ट शब्द को बिल्कुल राजनीतिक शब्दों में लें उनके संदर्भ में, तो उस तरह का है। तो क्या कांग्रेस पार्टी जो इतनी पुरानी पार्टी है, जो आज़ादी की लड़ाई का नेतृत्व कर चुकी है, वो एक ऐसे व्यक्ति को जिसका कोई सामाजिक राजनीतिक कार्य नहीं है समाज के बीच में, सिवाय रणनीति बनाने के, सिवाय कुछ लोगों को गुर बताने के, सिवाय आंकड़ा नापने के, क्या उसको अपनी पार्टी का इतना बड़ा ओहदा दे सक देने के बारे में गंभीरतापूर्वक सोच रहा था? इससे प्रशांत किशोर का ज्यादा खुलासा नहीं होता, बल्कि कांग्रेस पार्टी की टॉप लीडरशिप की पॉलिटिकल बैंक्रप्सी का खुलासा होता है कि वो पार्टी के बड़े ओहदे पर बैठाने लायक उसके अपने नेता का नेताओं का अभाव हो गया है। इसका तो मतलब ये निकलता है। तो प्रियंका गांधी के इंटरव्यू के इसी पहलू के साथ आज की चर्चा का हम समापन करते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।